आज आप लोग एक बार फिर मौझूद हैं शेख अवैरी बजी इंफॉर्मेटिव चैनल पर और मैं हूं मौहमद सालमीन आपके साथ और फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्त अपने घरों पर खेरियत से होंगे और फ्रेंड्स आज आज आपके लिए कॉंटेंट लेके आएं हैं उसमें आपको डिफ्रेंड्स बताएंगे टीसीबी और कॉमन बजी में और फ्रेंड्स टीसीबी टैकसस किलियर बॉड़ी जो के मैक्सिको की ब्रीड है और यह वहाँ पर इन्वेंट हुई है आज आपको बताएंगे के टीसीबी बजी में और कॉमन बजी में क्या डिफ्रेंस होता है और कौन सी ऐसी मुटेशन होती है जो इससे बहुत मिलती जुलती होती है तो फ्रेंड्स चलते हैं आज के कॉंटेंट की दरफ यह जो वर्ड आप मेरे हाथ में देख रहे हैं यह टीसीबी की अधिक कि होता है जबके कमन जो बजी होते हैं उनके अंदर यह डार्क ब्लू और नेवी ब्लू टाइप का होता है सबसे पहले तो यह निशानी तीसीबी बड़की है और फ्रेंड इसके फ्लाइंग बिंग से लगाई जाती है यह आप देख सकते हैं बहुत ही डार्क मा यह आप color देख सकते हैं इसका यह white है इसके flying wings लेकिन मेले हुए हैं तो यह इसकी जो है दूसरी निशानी होती है पहचान करने की TCB बजी की और friends जो इसकी सबसे last जो निशानी है वो इसकी tail होती है इसकी tail जो होती हो वो बिल्कुल dark color की होती है और इसकी जो body होती है यह body single color म अगर yellow है तो यह पूरा yellow होगी इसकी body अगर blue है तो body पूरी blue होगी white है तो body पूरी white होगी और friends इसकी आंक जो है वो black color होती है नॉर्मल जिस तरह बजी इसकी आंक होती है तो यह निशानिया थी पहचान करने की TCB bird की और अब आपको बताएंगे के TCB से मिलती जुलती जो वो कौन सी है और उसकी क्या निशानिया होती है और TCB में और इसमें क्या फरक होता है यह जो word आप मेरे हाथ में देख रहे हैं यह वो mutation है जो TCB से बहुत मिलती जुलती है और इस mutation को fellow कहा जाता है और friends सबसे major difference है fellow में और TCB में वो यह होता है कि fellow की जो आंक है इसका red color होत है और friends second difference जो मैं आपको बताया था के पैचिस का color देख सकते हैं इसके जो पैचिस का color है वो dark blue है और यह different है काफी TCB के पैचिस से और friend ठर्ड जो difference है वो इसके flying wings का है यह आप देख सकते हैं यह gray color के है जबकि TCB के जो flying wings होते हैं वो white color के होते हैं और mellow हुए होते हैं गंदा गरदो white color को इस type के ऐनी गंदे हुए पर होते हैं मेला color होते हैं जबकि फैलो में जो है यह gray color के flying वो होते हैं जबकि इसकी marking जो है यह same है विलकुल जैसे के TCB में होती है dark marking विल्कुल same है और इसकी body जो होती है वो भी विल्कुल same होती है TCB की तरह अगर blue है तो blue होगी अगर white है तो पूरी white होगी green है तो green shade होगा जबके tail जो है इसकी यह आप देख सकते हैं TCB की जो tail होगी friends वो हमेशा dark color में होगी जबके fellow होगी जो है वो light color में होगी जैसा कि आप देख सकते हैं और TCB मैंने आपको दिखाया था तो friends यह difference होता है TCB में और fellow में काफी जादा यह मिलते जुलते होते हैं आपस में लेकिन कुछ चीज़ है वो हमें difference कर देती हैं और सबसे major difference जो है वो eye color का होता है यह red eye होते हैं और TCB जो है वो black eye होते हैं और friends अब आपको बज़री के अंदर कुछ ऐसे color दिखाते चलेंगे जो काफी हद तक मिलते हैं TCB के अंदर और लोग cross breeding करवाने की कोशिश करते हैं फैलो की और बज़री की TCB हासिल करने के लिए लेकिन TCB हासिल नहीं हो पाता क्योंकि TCB जो है वो एक अलग mutation है इस तरह का bird जो है वो result out करवाया जाता है फैलो और बज़री या cross करवा के TCB हासिल करने के लिए लेकिन TCB हासिल नहीं हो पाता आप इसके patches का color देख सकते हैं नेवी ब्लू है डार्क ब्लू कलर है और इसके जो flying wings है वो भी grey color के हैं TCB की तरह नहीं है और इसकी जो marking है वो भी इतनी dark नहीं है TCB से बहुत मिलती जलती है आम तोर पर लोग धोका खा जाते है TCB समझ लेते हैं लेकिन मिलती जलती है TCB से लेकिन यह TCB नहीं है और इसकी जो tail का color है वो भी light है tail का color dark नहीं है आप देख सकते हैं और body यह color same है blue shade के अंदर है यह bird लेकिन यह bird TCB नहीं है जबके इसकी black eye भी है लेकिन यह bird TCB नहीं है और friends मैं उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगे लिए काफ informative रही होगी और आप लोगे अच्छी तरह difference समझा गया होगा कि TCB बजी में और common बजी इसके अंदर क्या difference होता है और अगर किसी दोस्त का कोई सवाल हो तो वो comment section में comment कर सकता है और friends अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो like कीजिएगा और तमाम जो bird lovers हैं आपके friends हैं उनके साथ share कीजिएगा next week इंशालला new content के साथ आपके शिल्मब में फिर हाजिर होगे तब तक के लिए अपना खयाल रखिएगा assalamualaikum